Hello brilliant students, this time we are doing for class 7th exercise 1.1, chapter का नाम है integers, question number अब हम कर रहे हैं, 6, question में क्या है, let us see, रीटा गोज 20 km towards east, रीटा क्या करती है, पहले 20 km east की तरफ जाती है, इस direction में, प्रोम पॉइंट A, 2.B, यानि कि यहां से लेकर यहां तक का जो distance है, वो कितना हुआ, 20 km, देखो मैंने तो यह मेरे प्रिंट आउट से, प्रिंटर से प्रिंट आउट निकाल रखी, आप अपनी बुक में ऐसे मत कीज़ेगा, आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ मैं ऐसे, ठीक है, फिर, फ्रोम B, B से, C moves 30 km टुवर्ड्स वेस्ट, B से, यह वेस्ट की दरफ जाती है, 30 km, सेम रोड से, यानि कि यहां से, यहां तक का जो distance है, इसमें तो कई लिखा ही नहीं हुआ, C, मान लेते हैं, यहां से लेकर के, यहां तक का distance, इसकी रेशियो अगर लें तो यह distance होगा, यह पॉइंट C कर लेते हैं, इसको काट दिया, यहां तक का, ठीक है, क्योंकि इसके बाद इसका यूज तो होना नहीं है, पेज का, तो आप इसे समझ लीजिए, आप मत कीज़े यहां से कटिंग पुटिंग, अपनी बुक के अंदर, ठीक है, यह हुआ 30 किलो मेटर, अच्छा आगे, इसा distance towards east is represented by a positive integer, then how will you represent the distance travelled towards west, यह question हमारे पास क्या होगा, जी, अगर आप, distance, east की तरफ जो है, उसे आप positive integer से करते हैं, so, तो, आप, जो west की तरफ direction है, उसको आप, किस sign से use करेंगे, कौन से integer से करेंगे, positive या negative, अगर यह positive है, तो यह होगा negative, obviously, ठीक है, यहां से इस direction में east है, तो इसके west की direction को किस से सो करेंगे, positive या negative, यह positive है, तो यह negative होगी, by which integer will you represent the final position from a, a से इस की final position को आप कौन से integer से represent करेंगे, तो इसको करने के लिए solution को देखेंगे, solution क्या आता है, उस हिसाब से हम उसका, इस question का answer देखेंगे, इस second वालेगा, तो चलिए करते हैं, और start करने से पहले, channel को subscribe करना मत भूलिएगा, share कीजिए, comment कीजिए, कुछ कहना चाहते है तो, like कीजिए, पसंद आए तो, और बेला आइकन देबाना मत भूलिएगा, तो, solution distance represented towards east is positive distance represented towards west is negative इंटीजर लिग लीजिए यहाँ पर, तो एक answer हमारा यह होगा answer one, ठीक है, अब distance towards east from a to b is equal to क्या है, plus 20 kilometer distance towards towards west from b to c nectilinium minus 30 kilometer total distance यानि कि हम एड़ करेंगे दोनों को total distance 20 plus minus 30 तो यह आया 20 minus 30 यानि कि minus 10 यह minus 10 क्या आया है integer इंटीजर इंटीजर रिपर्जेंटिंग हर फाइनल पोजिशन फ्रोम ए इंटीजर और फाइनल पोजिशन इंटीजर साइन का मतलग क्या है कि वियर नेगटिव साइन कि सोज करता है कि हर डारेक्शन टूवर्ड्स वेस्ट कि उसकी डारेक्शन वेस्ट की तरफ है जाने कि देखो यह हुआ यह हुआ यह यह यहां बीप तक पहुची है रीटा उसके बाद यह था ट्वन्टी किलोमीटर यहां से मान लिया कि यह ऐसे बैक चाथती है थोड़ से मोटे कर देता हूँ मैं लाइन यह इसके लिए सी तक तो लास्ट में वो एक के मुकाबले में तो लेट साड में यह ना वेस्ट डारेक्शन में तो इसलिए नेग्टिव साइन आया है यहां से यहां तक का डिस्टेंस माइनस टैन किलोमीटर ओके okay students this way we have completed this question also मिलती है next video में next question के solution के साथ always have a great time